नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है मिरा नाम अभिनाश है यासिर आराफात पाकिस्तान के पुर्वतेज गेनबाज है धोनी के साथ खेल चुके है और हाली में इन्होंने एक बड़ी बात कही है इन्होंने काए कि पाकिस्तान क्रिकेट को इस समय धोनी की जरूरत ह और भाईया धोनी ने तो सन्यास ले लिया है तो अब धोनी की कैसे जरूरत हो सकती है धोनी बत और कोच भी पाकिस्तान टीम में नहीं जा सकते और कभी वो जाएंगे भी नहीं क्योंकि जब से धोनी ने सन्यास लिया है वो मीडिया से काफी ज़्यादा दूर रहते है और अपने एक private life जी रहे हैं जारखंड अपने farmhouse पर तो यासिर अराफात ने एक बयान दिया उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में अगर धोनी जैसा खिलाडी हो जिनमें धोनी जैसी काबियत हो तो शैद पाकिस्तान क्रिकेट काफी उचाई पर जा सकता है यासिर अराफात से जब पूछा गया कि भई कौन से ऐसे खिलाडी है जिन्हें आप पाकिस्तान टीम की प्लेंग लेवन में देखना चाहेंगे तो उन्होंने MS धोनी का नाम लिया यासिर अराफात ने कहा कि पाकिस्तान टीम को MS धोनी जैसे खिलाडी की ज़रूरत है और बतोर कप्तान अगर MS धोनी जैसा कोई खिलाडी आ जाए तो वो पाकिस्तान क्रिकेट को बहुत उचाई पर ले जा सकता है साथ में उन्होंने तारिफ की है कि धोनी जैसा फिनिशर और धोनी जैसा कप्तान दुनिया में कोई दूसरा नहीं हो सकता क्योंकि यासिर अराफात धोनी के साथ खिल चुक है आपोजीट में खिले है वीपक्षी खिलाडी के तौर पर खिले है 2007 के T20 विशो कप में और MS ध धोनी के बहुत बड़े वाले फैन भी है उनकी चाहत है कि धोनी जैसी काबलियत किसी पाकिस्तानी खिलाडी में हो और वो पाकिस्तान क्रिकेट को काफी ज़्यादा उपर लेकर जाए हाला कि उनका ये जो सपना है वो अधूरा रह जागा क्योंकि धोनी जैसा कोई दूसर का नहीं हो सकता है उम्मीद करेंगे कि बाबा राजम जो कि इस समय पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान है वो उनका तेज दिमाग हो बत और कप्तान धीरे धीरे वो सीखे अनुभम मिले और पाकिस्तान क्रिकेट को नई उचाई पर लेकर जाए लेकिन यासीर अराफात उनकी खाइश है कि कोई एक धूनी जैसा खिलाडी आजाए पाकिस्तान में जो कि पाकिस्तान टीम को मैच जीता है, ICC टोनामेंट जीता है, जैसे MS धूनी ने भारत को जीता है, T20 वीशो कप, 2011 में क्रिकेट वीशो कप और उसके बाद 2013 में चंपिन्स टॉफी, इस वीडि दो सकते हैं